तो hello friends, welcome back to my channel. Hope so आप सब बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर लेके आई हूँ एक non veg recipe, वो तो वो है rohu fish की recipe. Super easy rohu fish की रेसिपी है ये। हम बंगालीज़ में इसको ruimach बोलते हैं। तो पहले आपको पता ही है कि fishes को नमक और हल्दी के साथ उसको marinate कर लेना है अच्छे से। उसके बाद उसको आप सरसों के कढ़ाई को गरम कर लेना, अच्छे से गरम करना है कढ़ाई को ताकि fishes चिपक ना जाए। तो मैंने कढ़ाई अच्छे से गरम कर लिया था, उसमें मैंने अराउंड दो चम्मच जैसा सरसों का तेल डाला है, क्योंकि fishes फ्राई होंगे तो उसमें थोड़ा तेल तो लगेगा, नहीं तो वो चिपक जाएंगे। तो मैंने देखो fishes फ्राई हो, हो रहे जब तक, तब तक मैं मसाले बना लेती हूँ उसका। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, जस्ट मैंने हाफ को प्याज लिया था उसको ग्रेटर से ग्रेट कर लिया, हाफ tomato लूँगी उसको भी इसी ग्रेटर से ग्रेट कर लूँगी, और एक इंच जैसा मैं अदरक लूँगी, अदरक का टुकड़ा, उसको मैं हमन दस्ता में कूट लूँगी, ग्राइंड कर लूँगी। तो ये हो गए मेरे मसाले की तैयारी। बहुत ईजी वे में बनाने वाली हूँ, होप सो आप बहुत पसंद करोगे। देखो मेरे fishes फ्राई हो गए हैं। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी, मान लो आप कि कुछ भी जुगाड़ नहीं है, आप ग्राइंड किया हुआ नहीं है, आपके पास टाइम बहुत कम है, तो आप इस प्रोसेस में बना सकते हो बहुत ईजीली और बहुत टेस्टी बन के आती है fish. ज़्यादा मसाले भी की भी ज़रूरत नहीं है। तो मैं देखो मेरे fishes फ्राई हो गए। अब उसी कढ़ाई में मैं, मेरे ऑलरेडी ऑयल है ही, तो मैं इसलिए एक्स्ट्रा ऑयल ऐड नहीं कर रही हूँ। मैंने साबुत जीरा डाल दिया थोड़ा, एक सूखी लाल मिर्च। अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो ग्रेट किया हुआ था onion था, तो उसको थोड़ी ऐड करके थोड़ी देर फ्राई कर लूँगी ट्रांसलूसेंट होने तक। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जो tomato ग्रेट रखा था वो वाला। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी, वो प्याज मेरे अच्छे से फ्राई हो गए। अब मैं इसमें tomato जो मैंने ग्राइंड ग्रेट कर रखा था उसको ऐड कर दी हूँ। इसमें मैं लहसुन का बिल्कुल यूज़ में नहीं ले रही हूँ, सिर्फ प्याज, tomato और अदरक का यूज़ कर। अगर आप अदरक भी स्किप करना चाहो आराम से आप स्किप कर सकते हो। तो मैं वो अब अदरक को ऐड कर दूँगी इसमें, इसको भी अच्छे से थोड़ा देर चला लूँगी। तो ये जब आपको खुद ही पता चल जाएगा देख के कि ये और चिपक नहीं रहे, ऑयल रिलीज़ होना शुरू कर दिया मसाला, तब मैं इसमें जो ड्राई मसाले हैं, नम, स्वाद नमक अनुसार एक चौथाई चम्मच रेड चिली पाउडर जो कश्मीरी मिर्च होती है, एक चौथाई चम्मच dhania powder, एक चौथाई चम्मच jeera powder, बस इस और हल्दी। तो इसको मिला लेना है अच्छे से, इसको चला के इसको भी फ्राई कर लेना तब जब तक फ्राई करो तब तक इसका जो रॉ स्मेल है वो चला ना जाए। तो जैसे वो फ्राई हो जाएंगे तो उसमें ऐड कर देना आप अपने हिसाब से पानी, जैसा आपको ग्रेवी रखना है। अगर आपको मतलब सूखी वाली बनानी है तो उस हिसाब से आप कम पानी ऐड करो, अगर झोल झोल टाइप का बनाना है गीली गीली तब वैसा भी ऐड कर सकते हो पानी थोड़ा ज़्यादा। तो मैंने यहाँ अराउंड डेढ़ ग्लास जैसा पानी यूज़ किया था। अब मैं उसमें जो फ्राई किए हुए fish थे उनको ऐड कर दी हूँ। अब इनको थोड़ा उबाल आने तक इनको लो फ्लेम में ही रखना है, हाई फ्लेम नहीं करना है। तो जैसे एक साइड उबल गई है तो मैं एक बार पलट दे रही हूँ fishes को ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से पक जाए। तो यही थी मेरी सिंपल सी रेसिपी rohufish की, बन के तैयार है। अगर आप चाहो तो इसमें ऊपर से धनिया का काट के डाल सकते हो, फ्रेश धनिया। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कैसी लगी मेरी ये रेसिपी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। मिलते एक नए blog में नए दिन में, तब तक के लिए बाय।